नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं A.S. ACADEMY, मैं हूं आपके साथ अरविंद। दोस्तों आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं संस्कृत का पद्य। दोस्तों संस्कृत में यदि आपने अभी तक पद्य नहीं पढ़े हैं तो ध्यान रखिएगा, अब हम आपको पद्य की क्लास स्टार्ट करा रहे हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना, ये पद्य को अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ध्यान रखना, जितने भी पद्य मैं आपको बताऊंगा बहुत ही मोस्ट आईएमपी बताऊंगा। आपको पता होगा कि परीक्षा में जो पद्य होते हैं दोस्तों आपके पाँच नंबर के पूछे जाते हैं, पद्य से संबंधित पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पाँच क्वेश्चन यदि आपने परीक्षा में सही कर दिए तो आपके पाँच नंबर पक्के हो जाते हैं। ध्यान रखिएगा, एक एक नंबर से मेरिट चूक जाती है। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आपको इस पद्य को पहले तो पढ़ना कैसे है, इसका अर्थ भी हम समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे। एषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्म ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। एक बार फिर से मैं पढ़ के बताता हूँ आप, क्योंकि इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। पढ़ नहीं पाओगे तो, तो आप अर्थ नहीं समझ पाओगे। एषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्म तेषां ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। इसका अर्थ है दोस्तों, तेषाम मतलब जैसे पढ़ते हैं एषाम न विद्या न तपो न दानम, मतलब जिन लोगों के पास ना तो विद्या है, न तप है, न दान है, न शील है, न गुण है और न धर्म है। समझना, जिन लोगों के पास न विद्या है, न तप है, न दान है, न ज्ञान है, न शील है, न गुण है, न धर्म है, ऐसे लोग इस पृथ्वी पर, ऐसे लोग, ऐसे मनुष्य मृग, इन्होंने क्या कहा, ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता, मनुष्य रूपेण, मनुष्य के रूप में मृग मृगाश्चरंती, मतलब वे लोग इस पृथ्वी पर भार हैं और मनुष्य के रूप में मृग यानी जानवर की तरह घूमते रहते हैं। ठीक है, तो इसका अर्थ मुझे आशा है कि आप लोग समझ गए होंगे। एक बार फिर से देख लो कि जिन लोगों के पास ना तो विद्या है, ना तप है, ना दान है, ना शील है, ना गुण है और ना धर्म है, वे लोग इस पृथ्वी पर भार हैं और मनुष्य के रूप में मृग मृग यानी जानवर की तरह घूमते रहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम इससे संबंधित जो प्रश्न है वो प्रश्नों को देख लेते हैं।
प्रस्तुत <coughs> पद्यांश उद्धृत है, जो आपका पद्यांश लिया गया है या किससे लिया गया है? नीति शतकम से लिया गया है, विदुर नीति से लिया गया है, या चाणक्य नीति से लिया गया है, या मनुस्मृति से लिया गया है। तो आपका जो ये श्लोक लिया गया है, ये पद्य लिया गया है, एसाम न विद्या न तपो न दानम, ये लिया गया है किससे? आपका ध्यान रखिएगा, नीति शतकम से लिया गया है, नीति शतकम से लिया गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर इसका सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति शतकम के रचनाकार कौन है? जो नीति शतकम से जो श्लोक लिया गया है उस श्लोक के जो रचनाकार कौन है? कालिदास, विष्णु शर्मा या भर्तृहरि या मनु। तो ध्यान रखना भर्तृहरि जी ने आपका ये लिखा हुआ था। किसने लिखा था? भर्तृहरि ने लिखा था। तो आप यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आंसर सही लगाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसाम में विभक्ति है, एसाम में कौन सी विभक्ति है? षष्ठी, सप्तमी या प्रथमा या द्वितीय। तो ध्यान रखना एसाम में आपकी षष्ठी विभक्ति होगी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर सही रहेगा। नेक्स्ट है, भूमि का पर्यायवाची है। जो भूमि शब्द है यहाँ लिया गया था ना, एसाम न विद्या न तपो न दानम न ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मा ते मर्त लोके भुवि भारभूता, मतलब ते मर्त लोके भुवि भारभूता। तो पूछ रहा है भुवि का पर्यायवाची क्या है? पृथ्वी व्याम, बने, जगती या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा इसका जो सही आंसर होगा पृथ्वी व्याम, इसका आपका आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मृगाश्चरंती का संधि विच्छेद क्या है? आपको ये जो मृगाश्चरंती आया था ना, उसका संधि विच्छेद क्या है? मृगा, मृगाधन ये तो नहीं होगा, मृगाधन ये भी नहीं होगा, मृगाह है ना, मृगाह ये धन चरंती, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसमें से आप यदि अर्थ समझ गए तो सारा सब कुछ समझ जाओगे। ठीक है, नेक्स्ट है, प्रस्तुत श्लोक का शीर्षक क्या है? इस जो आपका जो श्लोक है, जैसे मैंने आपको क्या बताया श्लोक, इसका शीर्षक बताना है। शीर्षक यानी कि उसका कंक्लूजन क्या है। आपको एक बार फिर से पढ़ के बताता हूं। एसाम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मा ते मर्त्यलोके भुवि भारभूत मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। मतलब इसका जो पूरा शीर्षक है, पूरा कंक्लूजन है, इसका क्या होगा? विद्या, क्योंकि विद्या से संबंधित है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुवि विभक्ति वचन का रूप है। भुवि विभक्ति वचन का रूप कौन सा है? सप्तमी एक वचन, षष्ठी एक वचन, पंचमी एक वचन या द्वितीय एक वचन। तो भुवि विभक्ति का जो वचन का रूप है वो है सप्तमी एक वचन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आंसर इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्त्य लोके का अर्थ क्या है? जो आपका आया था ना, मर्त्य लोके, ते मर्त्य लोके भुवि भारभूता। तो अब मर्त्य लोके का अर्थ क्या है? मृत्यु रूपी संसार, मानव लोक में या पाताल लोक में, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ तो जीवन में मनुष्य जीवन की बात की जा रही थी इस श्लोक में, तो मानव जीवन ही होगा, तो मानव लोक में, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर इसका सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, चरंती का लकार है। चरंती का लकार क्या है? लोट लकार, लट लकार या लट लकार या लंग लकार। तो चरंती में आपका कौन सा होगा? लट लकार होगा। ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही रहेगा। नेक्स्ट है, मनुष्य रूपेण में विभक्ति क्या है? मनुष्य रूपेण में कौन सी विभक्ति है? तो इसमें तृतीय विभक्ति है। ठीक है, मनुष्य रूपेण में कौन सी विभक्ति है? तृतीय विभक्ति है। चलिए ये देखिएगा, इस श्लोक से संबंधित, इस पद से संबंधित हमारे कितने क्वेश्चंस आ रहे थे? दस क्वेश्चंस आ रहे थे, जो हमने आपको दस ही क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिए हैं। अब ध्यान रखिएगा, और भी आप इसी प्रकार के और पद चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि और वीडियो बनाइएगा संस्कृत के, तो हम और वीडियो बनाएंगे और आपको अच्छे अच्छे वीडियोस प्रोवाइड कराएंगे। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वर्ग तीन के नोट्स यदि आपने अभी तक नहीं मंगाए हैं तो वर्ग तीन के नोट्स भी मंगा लीजिएगा और आप अच्छी तैयारी अपने घर पर बैठ के कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। God bless.